Hello friend, welcome back to my YouTube channel. Friends, मैं इस वीडियो के माध्यम से सब इंस्पेक्टर का फॉर्म कैसे फिलअप करें उसको बता रहा हूं। तो चलिए, मैंने इसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहां से जाके आप इसका लिंक प्राप्त कर सकते हैं। जैसे ही लिंक पे क्लिक करेंगे आप तो ये आपका फॉर्मेट, ये जो आवेदन का फॉर्मेट जो ओपन होगा। इसमें क्या करना है आपको कि सबसे पहले I agree को मैं सहमत होकर के करना है। इसमें देखिए पद पद जो दिया है, पद को आप अपने हिसाब से टिक कर लीजिएगा कि कौन सा पद आपको पहले देना है। जैसे सब इंस्पेक्टर सूबेदार हो गया, सब इंस्पेक्टर रेडियो हो गया, सब इंस्पेक्टर हो गया, सब इंस्पेक्टर स्पेशल ब्रांच हो गया। तो यहाँ पर आपको प्राथमिकता के अनुसार लिखना है। जैसे कुछ भी दिया है, मैंने पहला पद सूबेदार डाल दिया, फिर उसके बाद सेकंड पद दिया है, सेकंड पद मैंने क्या कर दिया कि सब इंस्पेक्टर स्पेशल ब्रांच डाल दिया। थर्ड पद फिर आपको क्या करना है, तो थर्ड पद देना है सब इंस्पेक्टर, फिर मैंने सब इंस्पेक्टर डाला, फोर्थ फोर्थ पद दे दिया तो फोर्थ पद मैंने डाला प्लाटून कमांडर, फिर फिफ्थ पद डाल दिया, जिस अपनी योग्यता के अनुसार देना है, लेकिन बाकी जैसे योग्यता नहीं होंगे फिर भी आप डाल दीजिएगा, है ना। फिर सब इंस्पेक्टर स्विंगर फ्रेंड्स डाल दिए, फिर लास्ट में सब इंस्पेक्टर रेडियो डाल दिया, और ला, लास्ट जो बचा है एक कि सब इंस्पेक्टर प्रिंट क्वेश्चन और कंप्यूटर, तो क्वेश्चन डॉक्यूमेंट का डाल दिए। तो ये ऐसे करके मैंने पूरा फ्लिप कर दिया। उसके बाद आपको अपना नाम बताना है, कैंडिडेट का नाम है ना, कि यहाँ पर नाम बताना है, फिर मध्य नाम, चलिए मैं नाम डाल देता हूँ अपना, तो ये नाम डाल दिए। नाम डालने के बाद क्या करना है आपको, ये नाम फिलअप हो गया, ठीक है, नाम फिलअप कर दिया अपन। मिडिल नेम यहाँ लिखना है, मिडिल नेम नहीं है तो मत लिखिएगा, अंतिम नेम अगर है तो अंतिम नेम डाल दीजिएगा, अंतिम नेम डाल दिए। उसके बाद पिता का नाम लिख लीजिएगा, आपके पिता का नाम जो भी है। पिता के नेम के बाद माता का नाम आएगा तो माता का नाम आप डाल दीजिएगा, माता का नाम। फिर लिंग डाल दीजिएगा, जो भी है लिंग आपका, जैसे मैं मेल हूँ तो मैं मेल डाल देता हूँ, फीमेल फीमेल डाल दीजिएगा। और उसके बाद क्या बोलते हैं, मेल ट्रांजिशन या फीमेल ट्रांजिशन है, ट्रांसजेंडर है, उसके लिए भी डाल दीजिएगा, है ना। उसके बाद कैटेगरी आपकी कौन सी कैटेगरी है वो डाल दीजिएगा, जैसे मैं जनरल कैटेगरी हूँ तो जनरल कैटेगरी डाल दिया। आयु में छूट अथवा अन्य प्रयोजन के लिए इसमें सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो आयु में जैसे आप भूतपूर्व सैनिक है तो आपको भूतपूर्व सैनिक है तो छूट मिलेगा, सरकारी सर्विस वाले हैं तो आपको छूट मिलेगा। तो ठीक है, ऐसे करके आप डाल दीजिएगा। देख लीजिएगा इसमें सरकारी सर्विस वाले, विद्या परित्याग, ये जितना भी मैंने इसका पूरा डिटेल्स बताया था आपको, आ, मैंने डिस्क्रिप्शन लिंक में दे रखा है, वहाँ से जाके आप छूट प्राप्त का आ, देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद ये दसवीं कक्षा के प्रमाण पत्र के अनुसार आपका डेट ऑफ बर्थ डालना है तो डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा। जैसे मैं डेट ऑफ बर्थ डाल देता हूँ अपना, तो डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा अपना। तो देखिए आप डालेंगे तो उसके बाद आपका उम्र बता देगा, मेरा उम्र बता दिया। ये दे शैक्षणिक योग्यता बता दी, डाल दीजिएगा अपना जो शैक्षणिक योग्यता है, आप अपने हिसाब से देखकर कि कौन सी डिग्री में आपने क्या किया है, तो शैक्षणिक योग्यता डाल दीजिएगा।
तो मैंने जो बैचलर डिग्री है मेरी, मैंने जैसे बी कॉम किया तो मैंने डाल दिया अपनी बैचलर डिग्री को। बाकी जो डिग्रियाँ हैं जैसे जो बी सी ए करा है, बी एस सी करा है या फिर मैथ्स मैथ्स में बी एस सी करा है, उनके लिए है वो डाल दीजिएगा, है ना। फिर उसके बाद अपन देखते हैं कि आप क्या पुलिस विभाग में सेवारत कर्मचारी हैं, तो सेवारत है तो अगर हाँ डाल दीजिए और नहीं है तो नहीं डालिएगा। उसके बाद खेल कूद प्रवीणता में केवल अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता जिनका सीधा संचालन उस खेल के अखिल भारतीय संघ के द्वारा हुआ है, अगर आप है तो या यस डालिए और नहीं हुए तो नो डाल दीजिएगा। तो देखिए दो ठो आइडेंटिफिकेशन आपको बताना है कि दो पहले पहचान चिन्ह बताना है, सेकंड पहचान चिन्ह, उसके बाद आप मैरिड है कि नहीं, मैरिड है तो हाँ कर दीजिए, नहीं है तो नहीं। नंबर ऑफ लिविंग चिल्ड्रन की बच्चे की संख्या बताना है, आपके चिल्ड्रन के बच्चे की संख्या कितना है ये बता दीजिएगा। फिर उसके बाद आप देख लीजिएगा पहचान पत्र का प्रकार चुने, तो पहचान पत्र का जब प्रकार चुनना है तो आधार, जैसे आप आधार कार्ड देना चाहते हैं तो आधार कार्ड बता दीजिएगा। उसके बाद पहचान संख्या दर्ज करना है, इसमें जो भी पहचान संख्या दर्ज करना है। उसके बाद रोजगार पंजीकरण संख्या, उसके बाद देखिएगा एम्प्लॉयज रोजगार पंजीयन संख्या हमारा मांगा है फ्रेंड्स, उसका रोजगार पंजीयन संख्या दे दीजिए। उसके बाद उसकी समाप्ति है वो भी दे दीजिएगा। उसके बाद यहाँ क्या करना है, आपकी फ़ोटो जो अपलोड करना है, फ़ोटो अपलोड करने के बारे में बताया गया, आप यहाँ से चूज़ करके फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद आप शासकीय सेवा के लिए मेडिकल प्राधिकरण द्वारा अयोग्य ठहराए गए हैं, अगर हाँ तो यस करना है, नहीं तो नहीं। उसके बाद आपको बीसवां नंबर का कॉलम दिया गया है, क्या किसी न्यायालय, विश्वविद्यालय, महाविद्यालय, शैक्षणिक संस्था में आपके विरुद्ध कोई मामला लंबित है, अगर हाँ तो उसको बताना है, नहीं तो नहीं। फिर इक्कीसवां नंबर का है, क्या आपके आपराधिक प्रकरण गिरफ्तार किए गए हैं, क्या आप अभियोजन योजन चलाया गया है, यदि हुए हैं तो जुर्माना हुआ है, या आप किसी अपराध में न्यायालय द्वारा दोषी ठहराए गए हैं तो पूर्ण विवरण दे, साथ में अपराध क्रमांक, धारा, थाना तथा जिला सहित पूर्ण विवरण दर्ज करें। यानी आपके ऊपर कोई केस होगा और आपका कोर्ट में केस चला होगा तो उसके बारे में बोला है। क्या आप शासकीय, अर्धशासकीय कर्मचारी, छत्तीसगढ़ राज्य निगम मंडल के स्थायी अस्थायी कर्मचारी, यदि उसका पूरा विवरण लिखे तो विभागाध्यक्ष एनओसी अनापत्ति प्रमाण पत्र विवरण दे, तो अनापत्ति प्रमाण पत्र विवरण दिया। फिर यहाँ आपका मोबाइल लिखना है, फिर ईमेल आईडी लिखना है। यहाँ पर देख लीजिए अनापत्ति प्रमाण पत्र मिल लगा है तो आप कर सकते हैं। उसके बाद सब होने के बाद आपका एड्रेस पूछा गया है, वर्तमान पता बता दीजिएगा एड्रेस। उसके बाद फिर स्ट्रीट नेम बता दीजिएगा, विलेज और वार्ड का नाम बता देना है आपको। उसके बाद सिटी का नाम, पोस्ट का, शहर, स्टेट, इसका नाम आपको बता देना है। और इसके बाद देखिए राज्य में अपन देख लेते हैं कि दूसरे राज्य के लोगों को इसमें तो दिया नहीं है तो राज्य में आप बता दीजिएगा। उसका जिला बताना है आपको, ज़िले का नाम, पिन कोड। अब इसके बाद आपका जो स्थायी पता है, उस स्थायी पता के बारे में वही है, एड्रेस देना है फ्रेंड्स, विलेज हो गया, सिटी हो गया, पोस्ट ऑफिस हो गया, ये सब देना है, डिस्ट्रिक्ट, फिर उसका पिन कोड। अब इसमें क्या बोलते हैं, वेरीफाई होने के बाद क्या करना है आपका, क्या आपके द्वारा विज्ञापन क्रमांक, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्या आपके द्वारा विज्ञापन क्रमांक इतना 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 में बताया गया है कि सब इंस्पेक्टर और सूबेदार प्लाटून कमांडर भर्ती हेतु तो आवेदन किया गया था, यदि हाँ तो अपना पुराना पंजीकरण नंबर दर्ज करें और वेरीफाई बटन पर क्लिक करें। ठीक है, तो ये आपको यहाँ पर दर्ज करके क्लिक करना है फ्रेंड्स। उसके बाद डिक्लेरेशन घोषणा करना है आपको कि मैं यहाँ पर जो भी घोषणा दिया है उसमें पेमेंट भुगतान का यहाँ पर एच डी एफ सी का दिया है और सिर्फ एच डी एफ सी का दिया है फ्रेंड्स, दूसरे बैंक का नहीं दिया है पेमेंट का। ठीक है, तो सिर्फ एच डी एफ सी वाले ही पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट भुगतान चार सौ रुपये देख लीजिए, यहाँ चार सौ रुपये, ठीक है, चार सौ रुपये है। और यहाँ पर कैप्चा दबाना है, उसके बाद सबमिट कर देना है। कैप्चा दबाने के बाद सबमिट कर देना है, आपका सबमिट हो जाएगा फ्रेंड्स। तो इस प्रकार के से आप भर के क्या कर सकते हैं, अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। इसमें एक चीज़ बता देता हूँ आपको कि आप पद वाले में बोलेंगे कि सर सूबेदार का वर्क, तो मैं सबका वर्क बता देता हूँ कि क्या क्या होता है इस फॉर्म के माध्यम से। सबसे पहले अपन देखते हैं सूबेदार। तो सूबेदार जो है फ्रेंड्स वो क्या होता है कि ज़िले में इसकी पोस्टिंग होती है। नक्सल बेल्ट में भी अगर पोस्टिंग होगी तो इसको डीआरजी का प्रभारी बनाया जाता है, या फिर क्या बोलते हैं ये उतने ज़्यादा सर्चिंग वगैरह नहीं जाते सूबेदार। सूबेदार लोग क्या है, अधिकतर सर्चिंग नहीं जाते, नहीं के बराबर सर्चिंग जाते हैं ये, ठीक है। उसके बाद बता देता हूँ आपको सब इंस्पेक्टर जो रेडियो है, सब इंस्पेक्टर रेडियो का संचालन करते हैं। ये पूरा ये समझ जाइए कि ना तो इनका सर्चिंग से लेना देना ना या थाना से कोई वर्क होता है, बस इनका रेडियो जो ऑपरेट करते हैं ना उन्हीं के प्रभारी रहते हैं ये। सब इंस्पेक्टर जो है एक थाना के प्रभारी रहते हैं, इनमें सबसे ज़्यादा वर्क बोझ इन्हीं में होता है। ये थाना के प्रभारी बनाएंगे, अगर नक्सल बेल्ट में पोस्टिंग होगी तो आपको सर्चिंग भी जाना पड़ेगा इसमें। और उसके बाद बता रहा हूँ आपको कि इसी में सबसे ज़्यादा पावर अगर देखा जाए तो सब इंस्पेक्टर में ही होता है, सबसे ज़्यादा पावर जो है सब इंस्पेक्टर में ही होता है। अब इसमें कुछ फ्रेंड बोल रहे हैं कि सर इसमें सबसे ज़्यादा पैसा कमाई किस में है, तो देखिए फ्रेंड्स कि वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन सब इंस्पेक्टर सबसे ज़्यादा पावरफुल पद होता है इन पदों में देखा जाए तो सब इंस्पेक्टर। उसके बाद सब इंस्पेक्टर स्पेशल ब्रांच तो लूप लाइन वाला पद है, ये किसी को उनके विभाग के कोई पता नहीं रहता कि सब स्पेशल ब्रांच में कौन है। तो ये जो है इनका काम जो गुप्त रूप से काम करना है, ये बोल सकते हैं कि पुलिस की गुप्तचर संस्था है, ठीक है। प्लाटून कमांडर ये होता है फ्रेंड्स, जो प्लाटून कमांडर है ये ये जो सी एफ आर्मेड फोर्स का जो ये आर्मेड फोर्स के अधिकारी बनते हैं इसमें जाके, जैसे सी एफ के जो अधिकारी बनते हैं प्लाटून कमांडर, ठीक है। उसका सब इंस्पेक्टर फिंगरप्रिंट्स, और फिंगरप्रिंट्स इसके नाम से ही स्पष्ट है कि फिंगरप्रिंट्स वगैरह से संबंधित है ये। और सब इंस्पेक्टर क्वेश्चन डॉक्यूमेंट, ये जो है डॉक्यूमेंट से संबंधित है सब इंस्पेक्टर क्वेश्चन डॉक्यूमेंट, ठीक है। अब मैं लास्ट में एक और बता देता हूँ, सब इंस्पेक्टर जो कंप्यूटर, तो आप इसके नाम से ही कि कंप्यूटर से संबंधित ही होगा। तो मैंने पूरा पद को बता दिया और इसके बारे में सब इंस्पेक्टर के बारे में डिटेल्स जानकारी मैंने जितने भी वीडियो बनाए हैं कि पढ़ना कैसे है, कि तैयारी कैसे करना है, बुक क्या करना है आपको, मैं पूरे वीडियो के माध्यम से बता चुका हूं। और एक चीज़ बता दे रहा हूं, मैं इसकी तैयारी भी करवा रहा हूं। जो मेरा WhatsApp number six two six zero seven eight two eight double one है, इसमें आप मैसेज करके मेरे को अपना नाम और एड्रेस दे दीजिएगा, मैं ग्रुप में ऐड कर दूंगा। और मेरे telegram link से भी जुड़ के टेस्ट पेपर प्राप्त कर सकते हैं, पर डे टेस्ट पेपर हो रहा है। तो thank you, धन्यवाद, जय हिंद फ्रेंड्स।
और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा।